सबसे पहलो तो मैं आप सब की इच्छमा मांगूआ क्योंकि मुझे आने में थोड़ा विलम हुआ मैं करना टका से आ रहा था तो अच्छा नहीं आप जैसे बड़े लोगों को इंतजार करना चेहिए और इसलिए मैं आप सब की इच्छमा चाहता हूं पहले आपके सवाल का जवाब देदू अरुण जी आपकी पूरी टीम को लगाईए कि मोदी है क्या दून के निकाले आप प्विंटी नाइन पर अटगे मैं ट्वेंटी फोर्टी सेवन के लिए लगा हुआ हूं आप सब को नमस्कार आज ही जैसा अरुण जी ने बताया भारत में दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक पर्वकी प्रक्रिया की शुरुवात हुई है और इस महत्वपुन अवसर पर इंडिया टुडे का कॉंक्लेव हो रहा है आज जहां पूरी दुनिया अनिस्चित्ता के भवर में फसी हुई है एक भाव बहुत निश्चित है कि भारत तेज गती से विकास करता रहेगा आज मूर अब दे नेशन बारत को दुनिया की तीसरी बड़ी करणा विवानाने का कह रहा है आज मूर अब दे नेशन विश्चित भारत के निर्मान का है साथ्यों मैं जब भी इस तरह के कॉंक्लियों में आता हूं आप सभी की उमीद होती है कि खुप सारी हेड्लाइन्स दे कर जाओं लेकिन मैं हेड्लाइन्स पर नहीं बलकि डेड्लाइन्स पर काम करने वाला वेट्ट हूं और इसलिए आज मैं यहां वो बाते भी बताऊंगा जिन को मेडिया उतना आकर्शक नहीं मानता है उसमें यहां बैठे हुए का दोस्त नहीं है उस पूरी बिरादरी का जिने मेडिया छूना पसंद नहीं करता लेकिन यह बुद्धे ऐसे हैं जो सामान ने जन को छूते हैं अब जैसे एक विशह हैं स्टार्ट अप्स का यह सही है कि दस साल पहले तक बहुत इने इने स्टार्ट अप्स थे मुश्किल से सो के आसपास होते थे आज करीब सवा लाग स्टार्ट अप्स रजिस्टर अप्स हैं लेकिन भारत की स्टार्ट अप्स क्रांती की पहचान सिर्फ नंबर वाले नहीं है भारत की स्टार्ट अप्स क्रांती की असली पहचान यह है कि यह स्टार्ट अप हिंदुस्तान के 600 डिस्ट्रिक्स से भी जादा डिस्ट्रिक्स में है यह एक प्रकार से 90 प्रसेंट एरिया अप्स कंट्री यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है वरना लोगों को लगता है स्टार्ट अप्स मतलब बैंगलोरो 600 डिस्ट्रिक्स में स्टार्ट अप्स होना यानि टियर टू और टियर थ्री जो शहर है वहां के नौजवान स्टार्ट अप क्रांती की अगवाई कर रहे हैं चोटे शहरों के युवाउं की इस सफलता ने भारत की स्टार्ट अप्स क्रांती को ड्राइव किया है और आज देखिए जिस दल ने कभी स्टार्ट अप्स के बारे में चर्चा तक नहीं की उसे भी स्टार्ट अप्स की बात करने के लिए मजबूर होना पड़ा है साथियों आप जमीन पर रोजगार और स्वरोजगार में जिस योजना से बहुत बड़ा परिवर्ता ना रहा है उसकी चर्चा भी बहुत जरूरी है और ये योजना है मुद्रा योजना हमारे देश में बैंकों से मदद पाने के लिए युवाओं को जग जग गारंटी देनी पड़ती थी लेकिन मुद्रा योजना ने उन नौजवानों को भी लोन की गारंटी मिली जिनके पास गारंटी देने के लिए कुछ भी नहीं था यह बहुत बड़ा डिवल्यूशन है और आकड़ा भी आपको चौका देगा विद्धाउट गारंटी चब्वीस लाग करोड रुपिय का बैंक लोन ऐसे चोटे-चोटे उद्यूमियों को मिला है इन में से करीब आठ करोड मुद्रा लाभारती ऐसे हैं जिनों ने जिन्दगी में पहली बार अपना कोई बिल्दे शुरू किया है ऐसी ही एक और योजना है पीएम स्वनी भी इस योजना से स्ट्रीट वेंडर्स को पहली बार सस्तनव और आसान रण मिला है और वो भी विदाउट गारंटी और इसके पीछे कारण है मेरा जिन्दगी का जो तजुर्वा है इतने सालों में जो भी देखा है जाना है समझा है और मेरा विश्वात बन गया है क्योंकि मैंने गरीबों की अमीरी भी देखी है और अमीरों की गरीबी भी देखी है और इसलिए मेरा साहस था कि स्ट्रीट वेंडर्स को विधावड गारंटी पैसे देना का निरने करेंगे अभी दो तीन दिन पहले मैंने दिल्ली में बड़ा संभेलन इनका किया था स्ट्रीट वेंडर्स का देश के कौने कौने से हजारों रहेड़ी पट्री ठेले वाले गरीब लोग आए मेडिया में इसकी चर्चा नहीं हुई लेकिन आज आपके प्लेट्फॉम पर मैं उन रहेड़ी पट्री ठेले वालों की सरहाना करूँगा और आपको याद होगा रूटीन में हमारा ध्यान नहीं जाता है लेकिन कोबीड के दिन याद कीजिए इनके बिना जिन्दगी कितनी मुसीबत में पड़ गई थी और मैंने उसी दिन टेह किया था कि ये सक्ति तक्ति है मैं इनके लिए कुछ करूँगा सात्यों सरहाना इसलिए क्योंकि डिजिटल इंडिया को जिस तरों नोंने अपनाया है मैं समसा हूं वो बहुत बड़ा काम हुआ है जिनने अनपड कहकर अपमानित की आ गया था वो ठेले वाले रेडी पत्री वाले आज भारत की डिजिटल क्रांति का चहरा बने हुए है विश्व में जो भारत की डिजिटल कांति की चर्चा होती है उसका एक कारण यह है हमारी यहां जो एंबेसीज है ना कि उनके यहां उनके देश का कोई महमान आता है तो किसी रेडी पत्री वाले कि यहां जाके कुछ खरीद करके डिजिटल ट्रांजेक्शन दिखाते है उसको यहने बहुत बड़ा मार्केटिंग विश्व बन गया है हमारे इन लोगों की जो महनत में मीडिया में हाइडलाइट किया जाना जरूरी है और आज मैं आपकी इस प्लेटफॉर्म का दुरूप्यों को हो तो दुरूप्यों मैं इसे ही कर लिए आया हुआ है ताथियों संभव हैं यहां बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको शायद नमो ड्रोन दीदी योजना के बारे में पता नहीं होगा कुछ दिन पहले ही मैंने विमन सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स जो गाउं में दस बारा पंदरा बहने एकट्टी हो करके कभी पापड बनाना कुछ आचार बनाना चोटी मुटी कमाई का काम करते हैं ऐसी महलाओं को एक हजार ड्रोन सोंपे हैं वन थाउजन ड्रोन और यह ड्रोन वैसे नहीं है जो आप टीवी वाले वर्ल वार का बिगुल बजाते हुई दिखाया करते हैं वो नहीं है यह गाओं का खेती का और महलाओं का भाग्य बदलने वाले ड्रोन है गाओं की जिन महलाओं ने कभी साइकल तक नहीं चलाई होगी वो अब गाओं में ड्रोन पाइलेट के रुप में जानी जाती है और यह सिर्फ एक ड्रोन देने का कारका में वह मैं किसी नवजवान को भी दे सकता हुआ मैंने बहुत सोच समझ करके बेहनों के हाथ में दिया है क्योंकि आज भी किसी गाओं में एकार बेटी अगर ट्रेक्टर चलाती है तो पुरे गाओं में अजूबा होता है अच्छा बेटी ट्रेक्टर मुझे साइटी को तोड़ना है और मैं दिखावाँ चाहता हूँ कि बेटी ड्रोन पाइलट है पूरे गाओं के जीवन की सोच को बदलने का मेरा इस तरीका है और मैं बानता हूँ जब वो ड्रोन चलाएगी खेत के सारे काम करेगी क्रिशी की इकानोमी को बदली देगी अब कल पुना कर सकते हैं कि उन महलाओं के विशे में क्या होगा मुझे आद हमें जब गुजरात में था तो मैंने एक काम किया था यह आशा वरकर अंगनवाडी वरकर होते हैं मैंने कहा उनको अच्छे से अच्छे कपड़े चाहिए उनके लिए और मैंने उसमय जो हमारे यह टीम थी मैंने कहा एर होस्टेज से भी अच्छे कपड़े आशा वरकर और अंगनवाडी वरकर होने चाहिए और मैं देख रहा था कि पहले गाव में सरकार मतलब कोई पुलीस वाला आया तो लगता था कि सरकार आई मैंने इनका सारा उनिफर्म बदल करके यह स्थिती पादा कर दी दी कि गाववालों लगता था यह मतलब सरकार आप कलपरा कर सकते कितनी प्रेश्टिज मिली होगी उसी साइकी और इसी सोच से मैंने यह नमों ग्रोंड दीदी एक बहुत बड़ा भियान चलाया है साथियों आज भारत के हेल्ट सेक्टर में जो ट्रांस्फर्मेशन आ रहा है उसकी भी चर्चा उतनी नहीं होती डॉक्टर त्रिहान यहां बैटे हैं आप लोग पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा देने वाली आउश्मान योजना के विशे में कभी नगवे सुना है कभी जाना भी होगा लेकिन आप आज गाहों में जाएंगे तो वहाँ आपको एक और चीज मिलेगी वो है आउश्मान आरोग्य मंदीर हमारा प्रयास रहा है कि गाहों में ब्लॉक में आथूनिक हैल सेंटर की सुविधा हो इसलिए हमने देश के गाहों में देड़ लाग से अधिक आउश्मान आरोग्य मंदीर बनवाए हैं कुछ लोगों की परिशानी यह सारी योजना मंदीर में अटक जाएगी वो उनका प्रॉब्लम है मेरा नहीं है अब आप फिर कहेंगे कि मोदी जी आउश्मान रायों के मंदीर कहां से लेकर आते गए यह काम लगातार चल रहा है लेकिन एक काम हेडलाइन नहीं बनता है इन आरोग्य मंदीरों में सामान्य टेस्टों होते ही हैं साथ ही डायविटिज से लेकर के कैंसर जैसी बिमारियों की शुरुवाती जांच वहां पर होती है और इन आईश्मान आरों के मंदीरों को हम डिजिटली बड़े अस्पतालों से जोड़ा है हम कोशिश कर रहे हैं कि गाउं के मरीजों को भी सीमलेस ट्रिट्मेंट मिले है आज हम टेली मेडिसिन की एक बहुत बड़ी सुविदा देश के गाउं गरीब तक पहुचा रहे ह है हम डिजिटल डिवर्यूशन यूपियाई में दिखता है यह डिजिटल डिवर्यूशन है अगर आपको सुविदा हो इस संजीवनी एप के माद्यम से ही अभी तक देश वाती 24 करोड तंसल्टेशन घर बेटे ले चुके हैं 24 करोड देश के गाउं में हो रही इस हेल्थ क्रांती की चर्चा भी आज उतनी ही जरूरी है साथियों बीते दस वर्सों में हमने गवर्नेंस का एक बिल्कुल नया मॉडल विक्सित दिया है हमने उस पर फोकस किया है जो प्रात्रिक ताओं में सबसे पीछे रहता था हमने सरकार बनते ही देश के सो से अधिक पिछड़ी जिलों के विकास के लिए अभियान चलाया एस्पिरेशनल डिस्टिक प्रोग्रेम के कारण आज ये जिले अनेक परामिटर्स में दूसरे जिलों से भी कहीं आगे निकल चुके हैं अब इस सभलता को हम डिस्टिक से नीचे ब्लॉक्स तरपल ले जा रहे हैं हमने एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्रम शुरू भी कर दिया है साथियों हमारा नौर्थ इस्ट वो पहले की सरकारों की प्रात्विक्ता में सबसे पीछे था लेकिन 2014 में सरकार में आने के बाद मैंने ताय किया कि हमारे मंत्री या वरिष्ट अधिकारी हर पंद्रा दिन में उन छित्रों का दोरा करेंगे नौर्थ इस्ट में और वो भी इस डिस्टिक हेर्टर पर नहीं इंट्रियम में जाना होगा मेरे मिलिस्टर्स को भी जाना है और इतना ही नहीं रात को रुकना है 2014 के बाद केंद्रियम मंत्रियों ने 680 टाइम नौर्थ इसका दोरा किया है करिब करिब 700 बार भारत सरकार के मंत्री प्रधान मंत्री के रुप में मैंने इस देश में अब तक जितने प्रधान मंत्री हो गए है उन सबने टोटल जितनी बार नौर्थ इस गया होंगे उससे अनेग गुना बार मैं अकेला गया हूँ इतना ही नहीं है वो गाउं जिनने पहले अखरी गाउं गहाँ जाता था हमने पूरी मांसिकता बढ़ ली जैसे पहले पीछडे डिस्ट्रिक कहते हैं इसमर्गा नहीं है जिसको आखरी गाउं कहाँ जाता था मैंने का ने वो हिंदुस्तान के पहले गाउं है अगर पूरब में है तो पहली किरन वहीं आती है और पस्षिम है तो आखरी किरन उसको सलाम करके जाती है अभी इस कार्कम को लौच हुए करीव एक साल हुआ है इस दोरान 17 मेरे केबिनेट मंत्री इन दूर दराज के गाउं पर रात्री मुकाम करके आये हैं और कुछ तो गाउं ऐसे हैं जहां माइनस 15 डिग्री टेंपरेचर है कहने का ताथ पर यह है कि आपको जो दिखता है न वो तो बहुत छोटी सी चीज़ आपको पता है हमारे मंत्री हर ऐसी जगे पर जा रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं वो उनके बीच रात बिताना उनसे बाते करना उनके सुक दुख को समझना क्या एक काम कोई चुनाओ की फायदे के लिए होते हैं क्या वो गाओं जा मुश्किल से पचास की बस्ती है सौ की बस्ती है पहुंचने में तिन तिन दिन लग जाते हैं लेकिन एक commitment है चुनाओ तो आते हैं जाते हैं साथियों जिम्मेवारियां होती है साथ जब सरकार का focus क्लियर होता है तो वह हर शेत्र में नजर आता है जैसे मैंने कभी मीडिया को इस बात की भी चर्था करते नहीं देखा कि कैसे सरकार ने नए मंत्राले बना कर अपने लक्षों को साधने की कोशिस थी हमने इसकिल्ट डेवलप्पेन के लिए अलग मंत्राले बनाया है हम ने पशुपालन और फिसरी के लिए अलग मंत्रारे बनाया है हमने कोपरेटिव सेक्टर के लिए अलग मंत्रारे बनाया और इसका नतीजा भी बैज से ही देखने को मिला है आजाती के बाद पहली बार देश में लाखों नव जमानों के स्किल डेवलोप्मेंट का एक बड़ा अभ्यान चला और मैं स्किल डेवलोप्मेंट यहने इंदस्ट्री 4.0 को टार्गेट करता हूं जी कुछ लोग अभी भी गरेज में जाकर के टायर बार इदर उदर करते रहते हैं वो जमाना चला गया अब इंदस्ट्री 4.0 है स्किल ड्राइवर लेकर बैठने वाला काम नहीं है यह आजाती के बाद पहली बार अफिशरी डिपार्टमेंट कि मचली उत्पादन कि आज दो गुना हो गया है और जितना हमारे यह एक्स्पोर्ट सफपर की दुनिया का है हमारे यह मचली का एक्सपोर्ट करीप रहे उतरा पहुच गया है आपको जानकर के और आश्चरे होगा कोवीड में वैक्सिन का तो आपको सब को पता है क्योंकि आपकी खुद की जिन्दगी उसमें दाउं पर लगी थी लेकिन यह मोदी ऐसा है जिसने पहली बार पशुओं के टिका करन के लिए 15,000 करोड रुपे की योजना बनाई है की का करन का काम चलता है और मेरा जो अल्टिमेट मिशन है जो मैं ग्लोबली इसको प्रमोड कर रहा हूं वन अर्थ वन हेल्थ इसका पीछे मेरे जिए यहने पाउधे की तबियत हो पशुओं की तबियत हो या इनसान की हो आप उसको तुकड़ों में नहीं देख सकते हैं और उसे के दिशा में सात्यों पहली बार पशुपालकों और मचवारों को किसान क्रेडिक कान का लाब मिला है आपने देखा हो का कॉपरेटिव मिनिस्ट्री में अलग बनाई है इस मिनिस्ट्री बनने के बार साथ हजार से ज्यादा पैक्ष के जो छोटी छोटी उनकी कमिटिया होती है साथ हजार पैक्ष का कंपुडी करन का काम कंपुडर रैजिशन का काम पूरा हुआ है सिक्स्टी थाउजन इन्हें गावों में है यह इसी मंत्रा लेने दुनिया की सबसे बड़ी स्टोरे स्केम शुरू की है दो लाख गुडाओं उसका काम चल रहा है अब टीवी ने क्या मेडिया का इंट्रेस क्या रहेगा कि बारीस में कहीं पर अनाच भीग रहा है तो 24 गंटे बहुत बढ़िया न्यू स्टोरी बनती है वो गलत नहीं है वो गलत नहीं है आप सही कर रहे हैं लेकिन उसका समाधान क्या दो लाग गोडाओं बनेंगे नए और उसके साथ किसान को बहुत बड़ा फाइदा ही होगा अब किसान अपना माल बेचने के लिए मजबूर नहीं होगा वो गोडाओं में रख सकता है जब मार्केट तेज होगा उस दिन जाकर के वो बेचेगा उसके इंकम एश्र हो कि हम एसे हेडलाइन वाले कामों को ही काम मानने की एक ऐसी विची सा परिक्तिति में हम जी रहे हैं और इसलिए मैं आठ उन बातों की तरफ ध्यान आकर सिद करता हूं जो आम तोर पर ऐसे समारों की लिए साहथ उनको बेचारों को जगा ही नहीं होते हैं तो साथ में लिए आया हूं साथियों मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि पहले की सरकारों के समय कि आपने इज ओफ लिविंग जैसे शब्द तक नहीं सुने होंगे जब पहले की सरकारों की सोची ऐसी नहीं थी तो वो देश के नागरिकों की ईज ओफ लिविंग पर कैसे ध्यान देती है पहले की सरकारों के समय जो पावर्फुल थे जो सक्षम थे वो सुविधाओं के सबसे पहले हगदार बन गई थे शाम दाम दंड भेट जरुवत पढ़ितों सिफारेश जरुवत पढ़ितों रिश्वत कुछ भी करके सुविधाओं हासिल करते लिए और बीच में पिस्था कौन था देश का सामान्य नागरियक वो सामान्य नागरियक जिसको हम आरके लक्षमन के कार्टूनों से ही पहचानते थे मैं उसके साथ जी करके आया हूँ हाल यह थे कि ना इस कॉमन मैं के वक्त की हमें कीमत थी और ना ही उसकी जिन्दकी की परिशानियों को कोई समझता था इस कॉमन मैं की इज अब लिविंग को ही भी हमारी सरवोच पास्मिक्ता के रुप में हमारी सरकार ने काम किया है कि मैं कुछ आंकड़े आपके सामदे रखोगा हमारे देश में और यह मैं जो आंकड़े रखता हूं वो थोड़ा आप लोगों से जुड़े हुए है तो आपको जल्दी अंदाज आएगा पहले पास्पोर्ट बनवाना हो तो आउसरतन पचास दिन लगते थे और एक छोटे से पुलीस वाले को भी जा करके जरा और इन पचास दिनों में भी लोगों को पचास फोन करने पड़ते थे शिफारिज लगानी पड़ती थी कोशिश करने पड़ती साथियों आपको खुशी होगी आज एक पास्पोर्ट आउसरतन पांस से छे दिन में आपके घर डिलिवरी हो जाता है यह बढलाओ कैसे आया करमिचारी वही है फाइले वही है बजेट वही है बढलाओ कैसे आया लेकिन सरकार ने जैसे ही इस अब लिविंग पर जोड़ दिया सिस्टिम में परिवरतन आना शुरू हो गया और इसके लिए हमने सिस्टिम को इंफ्रासेक्टर से भी सपोर्ट किया 2014 से पहले देश में सिरफ 77 पास्पोर्ट सिवा के अंदर थे पूरे देश में 77 आज करीब करीब सवा 500 पास्पोर्ट सिवा के अंदर है साथ्यों ऐसे ही परिवरतन आप चारों तरब होते हुए देख सकते हैं दूसरा भी विशे में आपी के लोगों से जुड़ा हुआ उठाना चाहता हूं 2014 से पहले इंकम टैक्स रिफंड का एवरेट टाइम था 93 डेज और ये भी तो कुछ लोग की सिफारत के कान जल्दी लाते हैं लिए एवरेट कम आती होगी बागी कुछ लोगों को तो विचारों को दो से चार्चार फाल जाते होंगे अब इंकम टैक्स रिफंड का एवरेट टाइम दस दिन से भी कम हो गया है कि 2014 से पहले हमारे टोल प्लाजा पर और आवस्वतन वेटिंग टाइम बारा मिनिट से जादा था अब फास्ट एक आने के बाद टोल प्लाजा पर एवरेज वेटिंग टाइम 30-40 सेकंड है साथियों हमारे हाँ गुलामी के कालखन में बने पीनल कोड़ पी ऐसे ही चल रहे थे अर उन्जेज ने भी उसका उलेक किया उनके मुल में दंड था न्याय नहीं था क्योंकि वो अंगरीजों की मानसिक्ता से बना था उसको जाते जाते भी मुझे आना पड़ा तब वो गया हमने अपने गुवर्नेंस मोडल की भावना के अनुकुल ही इनको न्याय केंद्रित बनाया है यह जो तीन नए कोड संसल से पास हुए हैं इनसे सामान्य से सामान्य नागरिक को और तेजी से न्याय मिलना संभव हुआ हैं पिछले दस साल में हमारी सरकार ने देड़ हजार से जादा पुराने कानून खत्म किये हैं इन में से कितने ही कानून अंगरिजों के समय में बने हुए थे और ऐसे ही चले आ रहे थे मैं आकसर कहता हूं कि लोगों के जीवन में सरकार का दबाव भी नहीं और सरकार का अभाव भी नहीं होना चाहिए गरीब है उसको लगना नहीं चाहिए कि संकट के समय कोई आया नहीं अभाव नहीं होना चाहिए सरकार की जादर्वत है सरकार होनी चाहिए लिए ये क्या तरीका है। आजakapार टांग अडाती रहे। जिंद्री की हर चीज में सरकार है। और मैं तो अगर 1047 तकका मैरा मिशंक्रा हुआ तो मां लीजेये मैं हरेकर कि जिन्दगी से सरकार बाहर निकल दूँगा है कि सामान ने मानुवी की जिन्दगी में सरकार होने ही नहीं चाहिए उसको खुली छूट होनी चाहिए अपनी जिन्दगी जीने की अपने सपनों को साकार करने के लिए खुला अत्मार उसके लिए छोड़ देना चाहिए और इसी सोच के साथ हमने इजब लिविंग के लिए जैसा मैंने कहना हमने डेड़ हजार कानूं कत्व किये वैसे ही भाती-भाती की चीज़े सरकार माँगती रहती है अच्छा यह फॉर्मला है यह लियाओ यह लियाओ वह लियाओ वह लाए और आपका घर यहां है अच्छा मैंने चालीस हजार से जादा ऐसे कम्प्लाइंसिस को खत्प कर दिया और उन्हें बहुत आसान बना दिया है कि चालीस हजार आप सामान्य नागरी को क्या तकलिब होती होगी भई हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि देश के सामान्य मानवी को किसी भी काम के लिए सरकारी दप्तरों के चक्कर काटने ही न पड़े लाइनों में लगना ही न पड़े बिजली बील हो हाउस टेक्स हो वाटर टेक्स हो पॉपर्टिक का काम हो स्कॉलर्जिक पेलिए सब एपलाई करना हो ऐसे दर्जनों काम अब ऑन-लाइन हो जाते हैं अब रेल्वे स्टेशन पर आपको कोई कातान नहीं देखती हो भी बतागे दुनिया और साथियों इज अब लिविंग का मटलब सर्फ इस तरह की सिविधाओं का विस्तारी नहीं होता है इज अब लिविंग तब बढ़ती है जब गरीब और मद्यमर की जेब में कुछ पैसे बचते हैं उसकी बचत होती है हमारी सरकार की योजनाएं कैसे लोगों का पैसा बचा रही है यह अपने आप में एक केस्टडी है और अब आप पढ़ रहे हैं तो साइज वहां इस पर उठाईए काम अरून जी आपकी उनिवर्सेटी को लगाईए 2014 में दो लाख रूपिये की सालाना इंकम पर टैक्स देना होता था दो लाख इंकम पर इंकम टैक्स था आज साथ लाक रुपिय की सानारा इंकम पाने वाले को एक रुपिय कभी टैक्स नहीं है इसमें तो ताली बैजाओ यार पैसा तुम्हारा बैज़रा है कि यह मैंने इसलिए किया अगर किसे को ऐसी भाषण में नेंद आ जाती है तो जगाने के लिए जरुएंदा मुझे ताली की जरुवत नहीं थी क्योंकि ऐसे भाषण ऐसे हैं कि में मीडिया को इंटरेस्ट नहीं उस भाषण में आपको क्या मजाएगा लेकिन मैंने कहा आज यही कर ले देखिए हमारी सरकार ने जो नेने लिये हैं उसकी वज़ा से दारेक टैक्सेस में करीब परीब धाई लाग करोड रुपिय बचे हैं देश के नागरी को के डाई लाग करोड रुपिय हैं साथियों कई बार सरकार डिसकाउंट दे रही होती हैं लेकिन हमारे देश के सामान ने मानुई को मैं उसकी चर्चा नहीं होती है पता ही नहीं होता है रेल टिकेट के साथ भी ऐसा ही हुआ है अब कल्बना कर सकते हैं कि सिर्फ रेलवे की टिकेट पर पिछले दस साल में साड़े चार लाग करोड रुपिय का डिसकाउंट दिया गया है साड़े चार लाग करोड रुपिया कि गरीव और मिडल कास के ये पैसे बच ही तो है उसके पास बेचे हैं अब को दर्गार को देता कि भारत अभियान को तो आप हमारे अरुनल की ने तो काफी उसका जंडा उठाय हुआ है मिजया ने काफ 32 गया सबी सबी मिडिया हॉसिज ने किसे ने किसी रुपने उसका साथ दिया यह भी गरीब और मद्दमबर के पैसे बचाने में मदद कर रहा है इस अभ्यान की वज़र से अनेक बिमारिया फैलने से रूकी है एक स्टड़ी में सामने आया है कि स्वच्य भारत अभ्यान हर साल गरीबों के साथ हजार करोड रुपिये से ज़्यादा बचा रहा है साथ हजार करोड रुपिये गरीब का बचना यहने कितना बड़ा काम है जी वरना यही पैसे उन्हें बिमारियों के इलाज पर खर्च करने पड़ते हैं इसी तरह आईश्मान भारत वज़ना की वज़र से गरीबों के एक लाग करोड रुपिया जो उनको अस्पताल में देना था वो बचा हुआ है खर्च होने से बच्चे हैं सरकार एक जनवसरी केंद्र चला रही है इन जनवसरी केंद्र में वही दवाईयां कोई क्वालिटी कॉंप्रोमाइड नहीं करीब 80% हम दिसकाउंट देते हैं ताकि मद्यंबर्ग गरीब परिवार हो अब मद्यंबर्ग परिवार में बुजूर माबाप रहते हो डाइबिटेस हो तो डेलेजार दोहजार पे के दवाई लगी जाती उसको आज हमने जनवसदी केंद्रों में जो लोग दवाईयां लेते हैं उसके कारण गरीबों के मद्यंबर के 30,000 करोड रुपिये जो उसकी दवाई में लगने वाले थे डिसकाउंट के गांट 30,000 करोड पे बचे हैं अब आपको जो सीधा जुड़ा हुआ है वो भी मैं बताता हूं यह जो मोबाईल डेटा भी है आज आपके हजार रुपिये बचा रहा है आपको मालूम ही नहीं है को भूल जाते हैं और यह लोग बताते नहीं है कि दज साल पहले कि मोबाईल डेटा कि दो सो पचास रुपिये पर जीबी होता था 250 रुपीज पर जीबी यह दज साल पहले की बात कर रहा हूं है कि आज कि जितने जीबी एक सामाने भारती हर महिने खर्च करता है उस हिसाब जगर करता तो उसका टेलीफोन का महिने का बिल होता कम से कम 4-5,000 रुपिया से ज्यादा है लेकिन अब भारत में मोबाईल डेटा है दस रुपिया पर जीबी के आसपास है यह यह दाइसों से कम होते दस रुपिया हर महिने आपके मोबाईल बिल में ही तीन साड़े तीन हजार रुपिये बच साल भरका करीब करीब 50,000 रुपिया बोधी आपको देने नहीं आया है लेकिन बोधी ने ऐसा किया है कि आपके पैसे बच रहे हैं कभी याद करना मुझे भी यह मैं चुनाव के लिए नहीं कह रहा हूं अभी कुछी दिन पहले हमने सरकार अपने घरों में यह नागरीकों को कह दे रही है सोलार पैनल लगाने के लिए 78,000 इतने रुपिये हर परिवार को मदद के रुप में दे रहा है 38,000 रुपिये कुछी हपते के भीतर इस योजना से जूडने के लिए मैंने ऑनलाइन रजिस्ट्री चुनू की अब तक एक करोड से जादा लोग एपलाई कर चुके हैं उनको यह पैसे मिलेंगे और इस योजना से जूडने वालों की आम तोर पर एक मिदल का स्वैमिली हैं जिसके गर में एक आदेसी हैं दो तीन फैन है हो सकता है फ्रीज हो हो सकता है वाशिंग मशीन हो तो करीब-करीब 300 यूनिट उसकी बिजली के दरूर पढ़ती है 300 यूनिट मुप्त बिजली मिलनी उससे संभव हो जाएगी इतना ही नहीं जो जादा बिजली पैदा करेगा सोलार सिस्टिम से सरकार वो खरीदेगी और उसकी कमाई का साधन पैदा हो जाएगा साथियों मेरे लिए बहुत आसान था कि मैं जनता की घाड़ी कमाई टैक्स परकी मेहनत की कमाई को ऐसा ही बांड देता तालिया बजवा लेता मेरा रास्ता वो नहीं है द्रोस्तों है जब ऐसा मिलता है तो वहावाई तो हो जाते हैं लेकिन बचत करके भी जीवन आसान बनाया जा सकता है यह हमारी सरकार ने करके दिखाया है यह रास्ता थोड़ा कठीन है मिडिया के लिए बोरिंग है और आज भी साथ बोरिंग जद अब आशन भी मेरा लगता होगा लेकिन यह लॉंग तम का है देश हित में है और मैं जानता हूं मुझे इसमें महनत ज्यादा पड़ती है लेकिन मैंने जैसे अभी कहा उन्होंने मैं मक्षन पर लकीर करने के लिए नहीं आया हूँ मैं पत्थर पर लकीर करने आया हूँ इसलिए इसलिए मैंने रास्ता चुना है और मैंने रास्ता इसलिए चुना है कि मैं आपके बच्चों के हाथ में एक समरुद्ध हिंदुस्तान देना चाहता हूं सांतियों हमारी सरकार के गवर्णनेंस मोडल को समझना हो तो आप पीएस्व सेक्टर में आये बढ़लाव को तरब नजर कहेंगे देख पाएंगे आम तोर पर सरकार के पीएस्व मतलब सरकारी खजाने से जन्म लेता है और वो जन्म लेता है उसी दिन उसके एक्सपारी डेट ट्रह हो जाती है यहीं उसका इतिहांत रहा आएज़ी बहुत कम पीएस्व होते हैं सरकार के जो कुछ देश के लिए काम आते हैं बरबादी लाते हैं जो रचना बनाई है जिन्नों ने बनाई है लेकिन आप याद कीजिए बहुत ही नियाद करेंगे तो प्राइट पहले कि सरकारों के चलते हैं बीएस एनल बीएस एनल और एमटी एनल दोनों बरबाद हो गए थे पहले की सरकारों ने एचे एल को भी बरबाद कर दिया था एलाइसी को लेकर भी कुछ लोगों ने एक से बढ़कर एक जूट बोला था लेकिन आज तिती क्या है आज बीएस एनल मेड इन इंडिया फाइव जी की ताकत से आगे बढ़ रहा है आज एर इंडिया नई भूमिका में अपना विस्तार कर रही है आज एचे एल में रिकॉर्ड मैनिफेक्टिंग हो रही है और रिकॉर्ड रिविन्यू जनरेट हो रही है एचे एल के पाथ अब एशिया की सबसे बड़ी हेलिकॉप्टर बनाने वाली फैक्टरी है आज एलाइसी भी दिनों दिन और मजबूद होती जा रही है साथियों हमारी सरकार के इफेक्टिव गवर्णनस के वज़े से आज अधिकतर पी एशियू रिकॉर्ड रिटन दे रहे हैं इन पर निवेशकों का भरोसा बहुत अठीक बढ़ रहा है दस साल पहले पी एशियूज का नेट प्रॉफिट लगवग सवाला करोड रुपिय था अब पीएशियूज का नेट प्रॉफिट करीब करीब दो गुना याने करीब करीब डाई लाग करोड कर पार कर चुका है दस वर्सों में पीएशियूज की नेट वर्फ 9.5 लैक करोड पे से बढ़कर 17 लैक करोड पे तक पहुंच चुकी है जिए जब नेशन फर्स की भावना हो तो ऐसे काम भी होते हैं और ऐसे परणाम भी मिलते हैं फैमिली फर्स की भावना हो तो नतीज़े आप भुगत रहे हो साथ क्यों हमारी गवर्नेंस का एक और बड़ा पक्स रहा है ब्रस्टाचार को लेकर जीरो टॉलरंस ब्रस्टाचार पर कारवाई के लिए हर एजनसी पूरी तरह स्वतंत्र है अब जैसे इडी को ही देख लिजी है साल ट्वेंटी फोर्टीन तक है कि पीमले के तहर कि बन थाउजन एइट हंडेड केस रजिस्टर किये गए कि स्वतंत्र फंस्ता है स्वतंत्र दुल्स्टाच को काम करने देना चाहिए कि उसको रोकने की अड़ाने क्या जरूत थी हमने कहां भी जो आपको ठीक लेकर करूंद मेरी पॉलिजी तनी जीरो टॉलरंस बीते दस वर्सों में 4700 केस दर्ज हुए हैं मैं जानता हूँ आप ताली नहीं बजा ये इस में कि मैं आपको परिशान नहीं करना चाहता हूँ साल 2014 तक सिरफ अब देखिए देश कैसी हालत में रहा है 2014 तक सरफ 5000 करोड रुप्य की ही संपति एटेश की गई थी हमारे दस वर्सों में एक लाग करोड पे से अधिक्य संपति एटेश की गई है प्रोसीकुशन कंप्लेंट के मामले में भी बीते दस वर्सों में दस गुना की वृत्ति हुई है ED ने बहुत बड़ी संख्या में टेरर फाइनसिंग से जुड़े पराधियों को साइबर क्राइम से जुड़े पराधियों को नार्कोटिक से जुड़े पराधियों को गिरबतार किया है इन लोगों की हजारों करोड रुपे के संपती एटेज की गई है कई सारे ब्रोकरेट्स टे यहां इडी की कारवाई ने नौटों की गड़ियों ने पुरे देश का ध्यान अपनी और खीचा है यह हम कर पाए है अब जब इतनी तेज कारवाई होगी तो कुछ लोगों के पेट में दर्द होना बहुत स्वाबा भी है और इसलिए ही तो वो लोग दिन रात मोदी को गाली देने का भ्यान चला रहे है कि देश भी देख रहा है कि इन लोगों की नीती नियत और निश्वा हर प्रकार से सवालों के घेरे में है ऐसे लोगों को देश साप साप कह रहा है साथियों ये चुनाव का समय है तो हमारी विपश्टे साथी काजों कागेजों पर सपने बुनने में जुटे हुए है लेकिन मोदी सपनों से आगे संकल्प लेकर चलता है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आने वाले पांच वर्ष भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बनाने वाले होंगे कि आने वाले पांच साल इस अन्सर्टेन वर्ल्ट के लिए एक स्थीर समर्थ और ससक्त भारत की गारंटी के होंगे आने वाले पांच साल भारत के इंफ्रास्पेक्टर को एक नई उचाई देने वाले होंगे आने वाले पांच साल भारत के रेल के कायक कल्प के होंगे आने वाले पांच साल बुलेट ट्रेन से लेकर बंदे भरत ट्रेन के विस्तार के होंगे आने वाले पांच साल बोटरवे के भुद्पुर विस्तमाल के होंगे आने वाले पांच साल में आप भारत के डिफेंस एक्पोर्ट को नया रिकॉर्ड बनाते देंगे आने वाले पांच साल में आप भारत के स्पेस सेक्टर की एक नई उडान देखेंगे गगन याल की सबलता देखेंगे आने वाले पांच साल में आप देश के युवाओं के लिए नए सेक्टर का उदेखेंगे आने वाले 5 साल में आप भारत की सोलर पावर को गर गर तक पहुंदता देखेंगे आने वाले 5 साल में भारत में EV manufacturing में record पृत्टी देखेंगे आने वाले 5 साल में आप semi-conductor mission, hydrogen mission को जमीन पर भावाद देखेंगे और आने वाले पांट साल में आप निर्णाएक नीतिया बनते निर्णाएक फैस्टलेरे होते हुए भी देखेंगे और इन संकल्पों की सिद्धी के लिए मैं बहुत पहले काम शुरू कर चुका हूँ कि प्रोग्रेसिव एंफोल्मेट है इसलिए बोलता नहीं हूँ कि मैं इंडिया टुड़े के कॉंक्ले में फिर आऊंगा तो इन संकल्पों पर मैं विस्तार से बात करूंगा फिर एक बार आएगा तो देखिए आपका अडियास के आवाज है यह मूड़ा प्रेसर है आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू